नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaurav Junction में। दोस्तों, जो नोटिस आप लोगों को दिखा रहा हूँ इस पर अपनी राय वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। आप सभी जानते हैं रेलवे में अभी आप लोगों के लिए ग्रुप डी की वैकेंसीज लेवल वन की और एएलपी टेक्नीशियन की वैकेंसीज आना बाकी है। आप में से कुछ बच्चों ने इस लेटर को मेरे साथ शेयर किया, Telegram पे भी कुछ बच्चों ने डाला था, बोला कि सर अपनी प्रतिक्रिया दिखाइए इस पर, क्या ये इन्फॉर्मेशन है, क्या ये सच में संभव है कि ऐसा पॉसिबल होगा? क्योंकि अगर ऐसा पॉसिबल हुआ तो हम आईटीआई विद्यार्थियों के लिए नाइंसाफ़ी होगी और हम आईटीआई विद्यार्थियों का कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। दोस्तों, जो लेटर है ये ministry of parliamentary affairs coal and mines की तरफ से है, जो रेलवे को लिखा गया है। इसमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन है वो आपको मैं बता देता हूँ। अभी ये लेटर आपको तेईस ग्यारह का दिख रहा है, लेकिन जो आप लोगों का पब्लिकली है ये अभी आप लोगों के सामने आया है। ये जो लेटर है ये लिखा गया है अश्विनी वैष्णव जी को। सब्जेक्ट क्या है? Inclusion of diploma graduates of apprentice training बीस परसेंट कोटा। ये बोल रहे हैं कि बीस परसेंट कोटा में जो आप लोगों का बेनिफिट होता है वो डिप्लोमा अप्रेंटिस वालों को भी दिया जाए, इसके रिगार्डिंग है। अब इसमें क्या है, on the above I have received representation, यानी कि ये जो मिनिस्ट्री ऑफ कोल वाला डिपार्टमेंट है इन्होंने बहुत सारे लेटर रिसीव किए हैं, बहुत सारे बच्चों के थॉट रिसीव किए हैं जो डिप्लोमा से अप्रेंटिस करते हैं कि जो डिप्लोमा वाले बच्चे हैं ये भी डिमांड कर रहे हैं बीस परसेंट कोटा की कि जो ग्रुप डी की वैकेंसीज है उसमें जो है जो एस एस एल सी और I T apprentice वालों को बीस परसेंट का रिजर्वेशन मिलता है वो डिप्लोमा वालों को भी दिया जाए। In the past also this matter was brought to railway department, railway को पहले भी इसके बारे में बताया गया है और inquiry concern railway administration has no idea about the reason for non inclusion of diploma graduate. मतलब ये बोल रहे हैं कि आपके पास कोई जवाब नहीं है, कोई भी आइडिया नहीं है इसका कि बीस परसेंट रिजर्वेशन ग्रुप डी वालों का क्यों दिया जाए। Now I would be thankful thankful if you could kindly get the matter throughout examine and take early step for inclusion of diploma apprentice trainee as requested and do justice for them. अब देखो ये साफ साफ बोल रहे हैं मिनिस्ट्री ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स जो है कि डिप्लोमा वाले बच्चों को भी जो है रेलवे में बीस परसेंट का जो बेनिफिट मिलता है, वैकेंसी रिजर्व होती है, वो दिया जाए ताकि इन बच्चों के साथ जस्टिस हो सके। अब आप मुझे बताना कि पहले से ही रेलवे से इतनी बड़ी संख्या में आईटीआई वाले बच्चे अप्रेंटिस करते हैं, क्या ये सही चीज़ है? क्या ये डिप्लोमा वालों को दे देना चाहिए या नहीं दे देना चाहिए? एक बार कमेंट बॉक्स में अपना व्यू ज़रूर बताना। मेरे अकॉर्डिंग नहीं देना चाहिए, क्योंकि आईटीआई वाली जितनी भी अप्रेंटिस वाले बच्चे हैं, आप सभी जानते हैं कितनी बड़ी संख्या में आईटीआई अप्रेंटिस वाले बच्चे रेलवे से करके बैठे हुए हैं। अगर इसमें डिप्लोमा वाले बच्चों को भी डाल दिया जाएगा तो कितना बड़ा कंपटीशन आप लोगों को देखने को मिलेगा। जो भर्ती सिर्फ आईटीआई वाले बच्चों के लिए निकलने चाहिए उनको मिलनी चाहिए, अप्रेंटिस वालों को मिलने चाहिए जो आईटीआई के हैं वो डिप्लोमा के भी हाथ में चली जाएगी और सरासर ये जो है नाइंसाफ़ी उन बच्चों के साथ होने वाली है, क्योंकि बहुत लंबे समय से चार साढ़े चार साल हो गए उन बच्चों के लिए अभी तक वैकेंसीज नहीं निकली है जो आईटीआई वाले बच्चे रेलवे से अप्रेंटिस करके बैठे हैं। अगर यहाँ पे डिप्लोमा वाले बच्चों को भी 20 परसेंट रिजर्वेशन कैटेगरी में ऐड कर दिया जाएगा तो ये कतई उन बच्चों के लिए नाइंसाफ़ी नहीं होगी। बाकी बहरहाल हमें जो है अब वैकेंसीज़ का वेट करना है। ट्विटर जो प्रोटेस्ट है वो भी करके देख लिया, अब आगे क्या करना है क्या नहीं करना, बड़े टीचर सामने आते हैं तब जाके जो है इस पर आप लोगों को प्रतिक्रिया देखने को मिलेगी। बाकी मेरी साइड से इतनी इन्फॉर्मेशन थी, आप में से कुछ बच्चों ने रिक्वेस्ट किया था इस पे वीडियो के लिए तो मैंने अपनी तरफ से कर दिया है। क्या इन्फॉर्मेशन इसमें दे रखी है मैंने दे दिया है, लेकिन अभी भी कोई भी श्योरिटी नहीं है कि डिप्लोमा वालों को 20 परसेंट रिलैक्सेशन या फिर वन थर्ड का जो क्राइटेरिया वो मिलेगा। अभी जस्ट एक लेटर जो है डिपार्टमेंट को लिखा गया है और ऐसे सोइयो लेटर डिपार्टमेंट को अलग-अलग जो बच्चों के हित में काम करते हैं वो लिखते हैं, लेकिन सबका आउटपुट जो है उनको देखने को नहीं मिलता। तो अभी टेंशन मत लीजिए आईटीआई और अप्रेंटिस वाले बच्चे कि उनको जो है ये डिप्लोमा वाले बच्चों को भी इसमें इंक्लूड किया जाएगा। बाकी आप इसके फेवर में हैं, नोट फेवर में है, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बता देना। धन्यवाद।